So the question is, as per given figure, a weightless pulley P is attached on a double inclined frictionless surface. The tension in the string will be. G को आपको 10 लेना है यहाँ पर। तो डायग्राम आपको किस प्रकार से दिया हुआ है भाई, ये आपका डायग्राम है, ये आपका एंगल 60 डिग्री है और ये आपका एंगल 30 डिग्री है। यहाँ पर एक मास 4 केजी है, ये पुल्ली के साथ दूसरी साइड जुड़ा हुआ है, यहाँ पर मास 1 केजी है। यही आपका डायग्राम है, ठीक है। इस रस्सी में टेंशन निकालना है, तो बेटा रस्सी एक ही है, रस्सी एक ही है, दोनों में टेंशन भी सेम होगा, अलग-अलग रस्सी तो हम टेंशन डिवाइड करते हैं। अब बात समझने वाली बात यहाँ ये है कि टेंशन का जो आपका बेसिक फॉर्मूला है ना, जो आप सोचते हो two M one M two G divide by M one plus M two, वो यहाँ पर नहीं लगेगा। ये कब लगता है, जब आपका एक पुल्ली ऐसा हो और एक मास इधर हो और एक मास आपका इधर की तरफ हो। बात समझ में आ गई ना। यहाँ पर आप वो एक्सेलेरेशन की ट्रिक लगा सकते हो जो कि आपको सिखाया जाता है, बहुत सारे, बहुत सारे लोग सिखाते हैं, net pushing mass divide by net mass, है ना। तो ये एक्सेलेरेशन का जो net pushing mass M two minus M one divide by M one plus M जो भी होता है, जी मल्टीप्लाई करके, ये भी यहाँ पर नहीं लगेगा, गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर कोई ट्रिक नहीं लगेगी। इसमें जो ट्रिक लगती है वो मैंने बनाई हुई है, वो ट्रिक रामबाण है, वो हर जगह लग सकती है, हर क्वेश्चन में लग सकती है। मगर मैं वो तभी भी बताऊंगा आपको जब आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, क्योंकि मैं बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर चुका हूँ और कमेंट बहुत सारे बच्चों के आते हैं, मगर, अ, कुछ वीडियो ऐसी होती है जिनमें मेरी भी इच्छा होती है कि बच्चा इसमें बोले कि कमेंट सर वाह सर आपने बहुत अच्छा सॉल्व कराया, मगर कोई बोलता ही नहीं। तो आप इसको जनरल मेथड से ही सॉल्व करते हैं अपन, ठीक है। चलिए बुरा मत मानना। तो नीचे इसका कंपोनेंट कितना आएगा, फोर जी यानी फोर्टी। अब ये बताने की जरूरत नहीं है यार, है ना, ये अब बताने की जरूरत नहीं है कि इसका एक कंपोनेंट इधर की तरफ कितना आएगा, फोर जी, जी की वैल्यू टेन लेनी है तो ये हो जाएगा फोर्टी कॉस सिक्सटी और इधर की तरफ आ जाएगा आपका फोर्टी साइन सिक्सटी, ठीक है। उसी प्रकार इसका जी की वैल्यू टेन आएगी तो इधर कौन, इधर कौन सा कंपोनेंट आएगा, टेन कॉस थर्टी, इधर की तरफ कितना आएगा टेन साइन थर्टी। इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होगा, दोनों रस्सी एक ही है तो इसमें टेंशन टी इधर की तरफ आएगा, इसमें टेंशन टी इधर की तरफ आएगा। हम जानते हैं चार किलो एक किलो से भारी होता है तो ये नीचे की तरफ जाएगा ए एक्सेलेरेशन से, तो ये भी ए एक्सेलेरेशन से ऊपर की तरफ आएगा क्योंकि रस्सी एक ही है। बात समझ में आ गई। अब आपको पता है जिधर एक्सेलेरेशन होता है वो वाला फोर्स बड़ा होता है। इक्वेशन क्या होता है आपका, bigger force minus smaller force is equal to mass into acceleration, यानी इक्वेशन बन जाएगा इसका forty sine sixty minus T is equal to four into A. Sine sixty होता है बेटा आपका root three divide by two, तो मैं root three divide by two direct कर रहा हूँ भैया, तो root three divide by two, two से फोर्टी गया ट्वेंटी टाइम्स, तो twenty root three minus T is equal to four into A, option number, equation number one. Speed में तो नहीं हो रहा ना, सेकंड वन के लिए लिखेंगे तो बेटा ये एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ जा रहा है, यानी टेंशन फोर्स बड़ा होगा, तो bigger force minus smaller force, ten sine thirty, sine thirty value होती है वन बाई टू, तो वन बाई टू टेन कितना हो गया आपका फाइव इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका one into A, equation number two. दोनों इक्वेशन को जोड़ दो भाई, दोनों इक्वेशन को जोड़ेंगे तो ये माइनस है ये प्लस है खत्म हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका twenty root three minus five is equal to five A. तो फाइव को डिवाइड करेंगे तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा आपका एक्सेलरेशन। फाइव को डिवाइड करो तो डिवाइड कर ही दो भाई, तो ये हो जाएगा आपका four root three minus one, four root three minus one, ये आ जाएगा आपका एक्सेलरेशन। टेंशन निकालना तो क्या करेंगे भाई, किसी भी एक इक्वेशन में वैल्यू डाल दो तो सेकंड में डाल दो, टेंशन कितना हो जाएगा इससे ए प्लस फाइव, तो टेंशन कितना हो जाएगा आपका four root three minus one plus five, तो कितना हो जाएगा ये four root three plus four, यहाँ से फोर कॉमन ले लो तो कितना आ जाएगा आपका root three plus one, option number B, ठीक है।